काई चुनाओ के प्रचार में अखलेश यादव ने दही जलेबी का स्वाद लिया है अखलेश यादव ने ट्विट तस्वीरे की हैं हमारी साजा संस्कृटी जैसा है दही जलेबी का साथ अखलेश यादव ने ट्विट करके ये बाते भी लिखी लखनौ में करहल के लोगों के दुकान पर अपने पन का अनोखा स्वाद मिला और देखे ये दही जलेबी का स्वाद लेते हुए अखलेश यादव आज नजर आये और खुद अपने अफिशल ट्विटर अकाउंट पर ये तस्वीरे भी उन्होंने साजा की है और लिखा कि ह हमारी साजी समस्कृति जैसा है दही जलेबी का साथ लकनौ में करहल के लोगों के दुकान पर आज अपने पन का अनोखा स्वाद चकने को मिला तो निकाय चनाव में प्रचार में उत्रे हुए है अखलेश यादव और आज इसी दरान लकनौ में करहल के लोगों के दुकान पर पहुँचे जहां दही जलेबी का स्वाद लेटे हुए नजर आए तो समाजवादी पार्टी ने भी निकाई चुनाव के प्रचार में पूरी ताकत जूंकती है लखनो से सपा की मेर प्रट्याशी बंदना मिश्रा का कहना है कि चुनाव प्रचार में कम दिन रहे गए हैं सपा के निता और कारिकर्टा प्रचार में चुट गए हैं सपा चुनाव को पूरी गंभीरता से ले रही है और हमारी कोशिश है कि सपा की जादातर वाट से पूरी जो समझादी पार्टी के सारे कार्यकरता और नेता सब संद्ध हो गए हैं और इस चुनाओं को हम लोग बहुत गंभीरता पूर वकली रहे हैं क्योंकि ये मौका है कि एक खुड़ी का धेर बना दिया गया है शहर उसका बदलाव लाएं उसमें नगर्निका में बदलाव लाएं उसके शास्थ तंत्र में और लखनो को एक नई इच्छे भी बने उसके बहुत पार्टी सन्नद है पार्टी तयार है एकदम सारी कारे करता है एकदम अपनी पूरी शक्ता के साथ पूरी ताकत के साथ एकदम काम में जुट गए हैं और अब हम लोग बहुत अच्छी तरह से लड़ाई लड़ रहे हैं और लड़ाई पूरी हमारे हाथ में हैं जी कॉन्फरेंस की थी जिसमें उन्होंने सारी बातें बताई थी और पूरे उसे अपना एक विजन दिया था शुक्रिया बाद करने के लिए तो यह थी हमाई साथ में बंदा मिश्राई जिनका थार तोर पर कहना है कि सपा देख्ष को भरूसा है अपने कारिकरताओं पर अपने कैंडेट्स पर इसलिए वो खुद प्रचार अभियार में फिलाल नहीं है लेकिन ये तया है कि वो भी बहुत जल प्रचार करते हुए नजर आएंगे क्यामरा सेयोगी प्रमोट के साथ शेलेशेटोरा एबीपी गंगा लखना हूँ एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी